नमस्कार साथियों, आप देख रहे हैं टीआरटी इन हिंदी चैनल। मित्रों, शिक्षकों पर दर्ज केस हो सकता है वापस। अनिश्चितकालीन हड़ताल पर चल रहे शिक्षक और शिक्षा विभाग दोनों के रुख में नरमी आ रही है। जानकारों के मुताबिक शिक्षा विभाग ऐसी राह निकाल रहा है जिससे कि शिक्षकों का सम्मान भी रह जाए और सरकार अपनी बात भी मनवा ले। वह एक फार्मूला बना रहा है जिसमें शिक्षकों पर दर्ज केस वापस लेने की बात भी शामिल बताई जा रही है। जहां तक शिक्षकों द्वारा वेतन वृद्धि की मांग का सवाल है तो कोरोना के दौर में यह अब दूरी की कौड़ी तो कोरोना के दौर में अब यह दूर की कौड़ी लग रही है। शिक्षक भी मन बना चुके हैं कि यह दौर वेतन वृद्धि का नहीं है। इस संबंध में शिक्षा मंत्री कृष्णनंदन प्रसाद वर्मा ने बताया कि लॉकडाउन के दौर के बाद शिक्षकों से संवाद किया जाएगा। शिक्षकों पर दर्ज मामलों की गुण दोषों के आधार पर समीक्षा की जाएगी। उसके बाद इस संबंध में सकारात्मक निर्णय लिया जा सकता है। शिक्षा मंत्री ने कहा कि शिक्षकों को हड़ताल अब बिना शर्त वापस ले लेनी चाहिए, क्योंकि यह अभूतपूर्व आपात का दौर है। संकट के इस दौर में उन्हें इस लड़ाई में भागीदारी करनी चाहिए। फिलहाल वेतन के मामले में सरकार बेबस है। कोरोना वायरस के संक्रमण को रोकने के लिए पूरी सरकार आर्थिक संकट झेल रही है। वेतन कटौती हो रही है। भविष्य में अगर राज्य की आर्थिक स्थिति मजबूत होती है तो शिक्षकों की वेतन वृद्धि की मांग को समझते हुए अपनी क्षमता अनुसार निर्णय लिया जाएगा।